हेलो गाइज वेलकम बैक टू मिश्टर स्मार्ट टेकनिकल फाइनली फ्रीचार्ज ने भी अपना क्रेडिट कार्ड लोंज कर दिया एक्सिस बैंक के साथ टाइप करके तो फिलाल आप देख रहे हो क्रेडिट कार्ड की होड़ सी लगी हुई है पहले एमेजोन ने किया था प्लिप कार्ड ने किया था अब फ्रीचार्ज ने कर दिया और गूगल पे ने भी अपना क्रेडिट कार्ड लोंज कर दिया जिसमें धेर सारा केसबेक देखने को मिल रहा है तो इस वीडियो में आपको बैता हुँआ कि इसमें क्या बेनिफिट है क्या चार्ट जेज़ औ है तो क्यों आपको केसे अपको मिल जाएगा तो सारा कुछ इस में घ्लेर करेंगे तो वीडियो को कि मत करना अच्ट जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके साथ हैं बेल आइकन कोड़ पर प्रेस कर देना ताकि जब भी वीडियो डालू तो आपको नोटिफिक्स मिल से के तो चलिए वडियो श्टार्ट करते सारी इन्फोमेशन जान लेती हैं कि अब दो सबसे पहले तो आपके पास एक अकाउंट होना चीए अगर आपने अप्लिकेशन को इस्टोल कर लेना उसके बाद अकाउंट क्रेट करके अपना बैंक अकाउंट एड़ कर लेना है और फिड़ी इसे ऐफकर लिए उपन करने पाद आप देख सकते अपर मेरा नाम सब्सक्राइब करना है तो जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहां पर लिखाता है एक्सिस बैंक फ्रीचार्ज क्रेडिट कार्ड इसमें आपको साफ साफ दिखा सब्सक्राइब करने के बाद आप देख सकते हैं तो आपको इस पर देखने को मिलते हैं पर एक्टिवेट और सूपर बावर नाव फिर आप पर नीचे कोई बिखा रखें तो सारा कुछ हम यहां बात करेंगे अब देख सकते हैं अब देख सकते हैं अब यह और पर दो कर सकते हूं अब बात कर लेते हैं इस वीडियो के बारे में किसमें बेनिफिट क्या है तो आप देख सकते हो एवल दीज बेनिफिट यहां पर केस्वेग दिखार का पांच परसेंट और फीचार्ज से तो अगरा फ्रीचार्ज करते हैं फिर यहां पे दो नमबर यूप्शन के साथ हम ट्रांचे使ism करते हैं तो हमें 2% का मिलता है और को इसिब्स करते हैं एक परसेंट का केस्वेग मिलता है फिर यहां पर दिखा रखा है विए रहुस कर रखा है फिर कर रहे हैं यहां नीचे देख सकते हो यह आपको डिजिटल यह फीजिकल और दोनो रूप करेगा जहां से हमने apply करने का option मिला था और फीजिकल आपके घर तक आएगा आप देख सकते हो गेट डिजिटल कार्ड इंस्टेंटली आप्टर अप्र आपका कार्ड जब भी अप्रूल हो जाता है तो तुरंत आपको इस एप्लिकेशन में आपके घर तक आजाएगा फिर य आपको contact detail दिखा रखा है आपको mobile number और email आईडी तो email आईडी मेरी यहां पर जो लगी है यह गलत है तो मैं इसको चैंज कर देता हूं तो हमने contact detail फिल कर दी है mobile number और email आईडी डाल दी है तो उसके बाद हम करते हैं continue तो जैसे continue पर क्लिक करते हैं तो personal detail पर आ गए है अब हम हमें personal detail फिल करना है तो यहांपे customer का नाम जो पेंड कार्ड पी है फिर यहां पे जो नाम आप पिछाते हो यहां पे फिल कर देना है और आपकी date or birth, जेंडर और मदरका नाम और नाम और मदरका नाम तो यह फिल कर देते हैं तो हमने अपना नाम फिल कर लिया है, फिर जो card पर नाम जाते हैं, वो फिल कर दिया है, date of birth और gender, अपने mother का नाम या पर nominee का नाम सेलेक्ट कर दिया है, तो हम करते हैं, continue, फिर यहां पर address डिटेल करना है, तो residence, address और pin code और work address तो सारा कुछ यहां पर फिल कर देते हैं, तो पह यहां पर डिलिवर्ड करना है तो जो के वाइशी के डॉकुमेंट है वह एकसे बैंक का एक्जिक्ट्व यहां से ही क्लेक्ट करेगा तो रेसिदेंस एडर्स कर देते हैं फिर करते हैं कंटीनू तो कंटीनू करने के बाद एक नेक्स्ट पे चोपना दोता है जिसमें हमारा प प्रोफेशनल डिटेटल फिल कर दे था हैं कि अब प्रोफेशनल डिटेल में हमारा पहले में पहले से लगा है तो यहां पर नबर आगए हैं। daar यहां पिर ऐन्व करने के ऐसा कुछ २ोपन होगया था है अभी यहां इसे का मिट कीच है तो पहले बिश्वाले पर यह बेट नहीं आगर आप यह बिना देखे green ticker के accept कर देते हैं तो यहाँ पर कुछ लिखा I am interested in the card protection plan तो यहाँ पर इस पर click करते हैं तो आपको card protection plan के इसाब से कुछ charge भी देना होगा extra तो आपको इसे tick नहीं करना अगर आपको card protection plan चाहते हैं तो आपको इस पर tick कर देना है इसका कुछ दार देना होता है कितना है वो मेरे को यहाँ पर confirm नहीं है तो उसके बाद आपको न accept है जैसे accept करोगी तो आपकी application यहाँ से submit हो जाएगी और free charge की तरफ चाप वो contact कर लिया जाएगा तो मेरे को यह credit card नहीं चाहिए क्योंकि मेरे पास already credit card है वही बहुत है तो आपको इसे apply करना है तो आप यहाँ से accept कर सकते हो तो अगर आपको यह credit card चाहिए तो आपको इसे accept कर लेना है और अपनी application submit कर देना है मेरे को नहीं चाहिए क्योंकि मैंने यह बताने के लिए यह video बनाया था तो सारा कुछ मैंने आप फिल करके दिखा दिया है ऐसे आप credit card के लिए apply कर सकते हो तो उमीद अगाईज आपको समझ में आ गया होगा कि फ्रिचार्ज का credit card कैसे apply कर सकते है जिसमें हमें 5% case पे मिलता है जो भी हम फ्रिचार्ज पे spend करते हैं इसमें कहीं पे भी यह नहीं बता है कि इसका annual फिस भी लगेगा बट मापको बता दो एक्सेस बैंक के बहुत सारे credit card है जिसमें 500 रुपे annual चार्ज कंफर्म लगता है तो आपको confirm कर लेना है साइथ मेरे साब से इसका annual चार्ज 500 रुपे तो confirm लगेगे ही फिर भी आपको apply करते time देख लेना है फिलाल तो इसमें कहीं पे शो नहीं कर रखा है और अगर आपको Amazon पे आईसे से credit card apply करना है तो सारा process मेंने बता रखा है साथ में Google पे का जो AS credit card loan चुआ है उसको कैसे apply करना है उसका process में मेंने बता रखा है तो Amazon का credit card है वो ना तो joining fees देना है ना annual fees देना वो एकदम free है पूरी तरह से 7000 रुप का caseback भी है तो वो वीडियो आपको देखना है तो description में लिंक बिल जाएगी उपर आई बटन में लिंक बिल जाएगी तो आप वीडियो वोच कर सकते हो तो इस वीडियो का भी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी सी वीडियो को लाइक कर देना और किसी भी वीडियो से लिटेटर कोई question तो आप कमेंट कर सकते हो अगर आप हमारी चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ है तो आपको नोटिफिक्स मिल से थैंक्यू फो वाचिंग दिस वीडियो